जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएँगे आलू soyabean ki masaledar sabji. ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आलू soyabean ki sabji. इसके लिए लिया है soybean chunks और इसे हम गुनगुना पानी डालकर एक घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। आप इसे बॉयल भी कर सकते हैं। अब हम मसाले तैयार कर लेंगे। इसके लिए लिया है काजू, कसूरी मेथी और लेंगे खड़े मसाले। इसमें काली मिर्च, लाल मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, सौंठ, जायफल, लौंग, जीरा, जावित्री, दालचीनी, ये सारे मसाले डालकर हम मिक्सी के जार में इसे पीस लेंगे। इसका पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह से बना लेंगे। अब एक घंटा हो गया है, हमारी सोयाबीन भीग गई है। अब इसे निचोड़ कर एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। सारा पानी इसका ऐसे निचोड़ कर निकाल लेंगे। अब इन सोयाबीन में हम डालेंगे दही। तीन से चार चम्मच दही डाला है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। यह गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला, नमक और इसमें डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। ये सारे मसाले डालकर हम सोयाबीन में अच्छे से मिक्स करके रख देंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे ताकि सारे मसाले सोयाबीन में अच्छे से अंदर तक चले जाएं। देखिए इस तरह से मिक्स करके हम छोड़ देंगे इसे। अब एक कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है और उसमें आलू के बड़े-बड़े टुकड़े काटकर इसे हम फ्राई करेंगे। मीडियम आंच में इसे ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ऐसा गोल्डन कलर आने के बाद इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इसी तेल में हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, एक तेज पत्ता और अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट दो चम्मच लिया है। इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। जब ये अच्छे से पक जाएगा इसके बाद हम डालेंगे प्याज का पेस्ट और इसे भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। मीडियम आंच रखनी है, मीडियम आंच में लगातार चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। जब प्याज अच्छे से हो जाएगा फिर उसमें हम डालेंगे टमाटर। टमाटर को भी दरदरा पीस कर लिया है। इसे भी हम तेल छोड़ने तक फ्राई करेंगे। जब टमाटर अच्छे से हो जाएगा, तेल छोड़ने लगेगा, फिर हम इसमें डालेंगे मसाले जो हमने पीसे थे सारे खड़े मसाले और इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी, और इसे डालकर अच्छे से हम फ्राई करेंगे। और साथ ही डालेंगे थोड़ा सा गर्म पानी ताकि मसाले हमारे अच्छे से पक जाएँ। गर्म पानी डालने से मसाले जल्दी तेल छोड़ देंगे। इसे दो से तीन बार हम गर्म पानी डाल डाल कर इसे पकाएँगे। फिर से थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे और इसे लगातार चलाते हुए मीडियम आंच में फ्राई करेंगे। जब तक मसाले तेल ना छोड़ दें तब तक इसे फ्राई करना है। फिर से थोड़ा सा पानी डाला है। अब मसाला हमारा पक चुका है, इसने किनारे छोड़ दिए हैं कढ़ाई के। अच्छे से हो गया मसाला हमारा। अब इसमें हम डालेंगे सोयाबीन जो हमने मैरिनेट होने के लिए रखा था। इसको भी इसी मसाले में मिक्स कर लेंगे और साथ ही ये आलू जो हमने फ्राई किए थे वो भी इसी में डाल देंगे। अब मसालों के साथ सोयाबीन को हम दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे ताकि जो दही में मसाले हैं वो भी सारे अच्छे से पक जाएँ। इसको लगातार चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। फिर डालेंगे इसमें गर्म पानी। गर्म पानी डालकर अच्छे से चलाकर इसे हम ढक देंगे और पाँच मिनट तक इसे हम पकने देंगे। पाँच मिनट बाद खोलकर इसे हम चलाएँगे और नमक डाल देंगे। बीच बीच में इसे हम चलाते रहेंगे ताकि सब्ज़ी चिपके नहीं कढ़ाई में। और इसे फिर से पाँच मिनट के लिए हम ढक देंगे। दस मिनट बाद ये सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक गई है। इसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालकर इसे हम चलाएँगे और हमारी सब्ज़ी ये बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.